हेलो बच्चों, आज की वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं question and answers की। जी हाँ बच्चों, जैसे कि आप सभी को पता है, हमने हॉर्नबिल बुक जो हमारी english की क्लास इलेवेंथ की है, उसका जो लेसन है जिसका नाम है Discovering Tut the saga continues, उसको कवर कर लिया है। आप इससे पहले वाले वीडियोस में जाकर उन्हें समझ सकते हैं। आज के वीडियो में बच्चों उसी स्टोरी के हम question answers को डिस्कस करेंगे। तो बच्चों जो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन दिया हुआ है बच्चों, यहाँ पे दिया हुआ है give reason for the following, यानी कि यहाँ पे हमें कारण स्पष्ट करना है। जो भी क्वेश्चन आएगा उसका कारण हमें बताना पड़ेगा। तो जो बच्चों जो यहाँ पे पहला प्रश्न है give reason for the following, यानी कि हमारे सामने जो प्रश्न आएगा हमें उसका रीजन यानी कि कारण स्पष्ट करना होगा। तो पहला क्वेश्चन है King Tut's body has been subjected to repeated scrutiny. Scrutiny कहने का मतलब है जांच करना, और राजा जो टुट थे, राजा टुट का जो शरीर था, उनकी जो बॉडी थी, उसे बार बार रिपीटेड यानी कि पुनः क्यों उसकी जांच की जा रही थी, क्यों उसकी स्क्रूटनी की जा रही थी, बार बार उसकी क्यों स्क्रूटनी की जा रही थी, ये हमारा इसका हमें कारण बताना है कि किस कारण से जो है उनकी जो जांच जो है उनके शरीर की, राजा टुट के शरीर की जांच की जा रही थी। तो आंसर देखते हैं, King Tut's body has been subjected to repeated scrutiny for the riches it was buried with, क्योंकि उनके शरीर की इसीलिए बार बार जो है स्क्रूटनी यानी कि जाँच की जा रही थी, क्योंकि जैसे कि हमको मालूम था कि वो एक रॉयल राजा थे, वो कोई सामान्य राजा नहीं थे, यानी कि एक रॉयल थे और अपने अपने पर, एक पावरफुल फैमिली से बिलोंग करते थे और एक शक्तिशाली परिवार से होने के साथ साथ वो बहुत ही समृद्ध यानी कि रिचेस थे। और जब उनको आ, उनके कॉफिन पे रखा गया था तो भी बहुत ही रिचेस के साथ यानी कि उनकी जितनी भी संपत्तियां थी उनको भी इस उद्देश्य से रख दिया गया था कि जब डेथ के बाद जो उनकी लाइफ, लाइफ नेक्स्ट होगी उसमें वो उनके जो संपत्ति है वो साथ में चली जाएगी। तो इससे ही हमको समझ में आ रहा है उसकी उस चीज़ को जानने के लिए कि वो कितने रिचेस थे और उनके साथ उनकी संपत्तियों को भी जो है बरीड किया गया था। There has also been a lot of speculations about the manner of his death and the time of his death, यानी कि और भी ऐसे अनुमान लगाए गए, बहुत सारे ऐसे स्पेकुलेशन थे जिस वजह से उनकी राजा टुट के शरीर की बार बार जो है उनकी बॉडी की जो है जांच की जाई जा रही थी, उसकी जो है स्क्रूटनी की जा रही थी। There there has been there has been a lot of speculation about the manner of his death and the time of his death, यानी कि और स्पेकुलेशन क्या क्या लगाए जा रहे थे, जैसे कि ये भी इसलिए भी उनकी जांच हो रही थी कि भाई उनकी डेथ जो है किस कारण से हुई, क्योंकि वो एक रॉयल और बहुत ही पावरफुल राजा थे, उन्होंने बहुत अच्छे समय से अपने बहुत अपना शासनकाल बहुत ही अच्छे से रखा था, तो वो उनकी मृत्यु इतने कम उम्र में कैसे हो गई थी और किस समय पर उनकी मृत्यु हुई, तो इन सारी चीज़ों के जो स्पेकुलेशन किए जा रहे थे, इस कारण से ही जो है बार बार जो है स्क्रूटनी राजा टुट के बॉडी की रिपीटेड यानी कि बार बार की जा रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, Howard Carter's investigation was resented. यहाँ पे जो हॉवर्ड थे यानी कि हॉवर्ड कार्टर की जो इन्वेस्टिगेशन थी वो उस उस इन्वेस्टिगेशन का रिसेंटेड कहने का मतलब है किसी चीज़ का विरोध करना। तो जो हॉवर्ड कार्टर्स थे उनकी जो जांच पड़ताल उन्होंने करी थी, जो भी इन्वेस्टिगेशन करी थी वो रिसेंटेड यानी उस पर जो है विरोध हुआ। इसका कारण बताना है, तो इसका कारण देखते हैं क्या रहा। Howard Carter's investigation was resented because he used unscientific methods to cut the body away from the wooden base. जो हावर्ड कार्टर्स थे उनकी जांच पड़ताल पर इसलिए विरोध हुआ था क्योंकि उन्होंने अनसाइंटिफिक मेथड का प्रयोग किया था। अनसाइंटिफिक मतलब अवैज्ञानिक तरीके से उन्होंने जो है गलत उद्देश्य से या गलत तरीके से उन्होंने इन्वेस्टिगेशन करी थी। और क्या इन्वेस्टिगेशन, जब उन्होंने इन्वेस्टिगेशन करी किस चीज़ की, to cut the body away from the wooden base, यानी कि जिस कॉफिन पर जिस तरीके से उन, उनकी राजा टुट के शरीर को पूरे तरीके से जो उनकी टॉम्ब और कॉफिन पर रखा गया था, तो उन्होंने उसको क्या किया, कट किया। और जो उनके कट करने का तरीका था वो अनसाइंटिफिक था, अवैज्ञानिक था। जिस तरीके से उन्होंने इन्वेस्टिगेशन करी और उनको उनके लकड़ी के बेस से बहुत प्रयास करके अपने अनसाइंटिफिक तरीके से उसको निकाला। He also focused more on the discovery of gold than on than on than on fascinating details of Tut's life and the mystery of his death. यानी कि उन्होंने इसके साथ साथ एक तो उन्होंने अवैज्ञानिक तरीके का प्रयोग किया और उनके शरीर के साथ उन्होंने उनके वुडन बेस से उनको निकाला और उसके साथ जो भी इन्वेस्टिगेशन करी तो वो उनका अवैज्ञानिक था। और दूसरा है he also focused more on the discovery of gold, यानी कि उन्होंने ज़्यादा फोकस जो है सोने पर किया, यानी कि ज़्यादा फोकस उन्होंने किस पर किया, उस पर किया जो उनके साथ जितना भी धन रहा होगा उस पर उन्होंने फोकस किया, ना कि ये जानने के बजाय कि उनकी मृत्यु कैसे हुई, उनका जीवन कैसा रहा, क्या रहस्य था उनकी मृत्यु का, इस पर ज़्यादा कंसंट्रेशन ना करके उनका ज़्यादा फोकस किस चीज़ की डिस्कवरी पर रहा कि कितनी संपत्ति या कितनी धन उनके साथ रहा, गोल्ड पर उनका ज़्यादा फोकस रहा, ना कि उनकी लाइफ का जो डेथ हुई थी उसका रीज़न का जानने के लिए, उसकी मिस्ट्री को सॉल्व करने के लिए। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण का, कारण था। अब बच्चों नेक्स्ट देखते हैं।
थर्ड है Carter had to chisel away the solidified resin to raise the king's remains. कहने का मतलब है जो कार्टर है उन्होंने क्या किया था, जो हमारे राजा थे उनका जो शरीर था उसके रीजन को, यानी कि रीजन मतलब जो एक सब्सटेंस रहता है जिससे पूरी मम्मी को जो है ममीफाई करने के लिए, उसको पूरा उसके शरीर को कवर करने के लिए इस सब्सटेंस से उसको पूरा जो है कवर कर दिया जाता है, वो होता है रीजन। तो उन्होंने जो, और जो सूखने के बाद बिल्कुल सॉलिड हो गई थी, बिल्कुल सख्त हो गई थी, तो कार्टर ने उसको चीजल अवे यानी कि उसको खरोंच खरोंच कर निकाला, उस सॉलिड वाले रीजन को खरोंच खरोंच कर निकाला राजा के शरीर को, राजा टुट के शरीर को निकालने के लिए। तो इसके पीछे क्या कारण था, क्यों उन्होंने ऐसे चिजल किया, खरोंच के क्यों निकाला, तो इसका कारण ये था। और ये किसने किया था, कार्टर ने। तो Carter found that the ritual resins that was used as a polish had hardened. The result was that the mummy was cemented to the bottom of the solid gold coffin. यानी कि जो कार्टर थे उन्होंने ये पाया कि जो, जो भी जो उनके संस्कार किए गए थे और जो भी उनका दाह संस्कार के समय, जब दाह संस्कार मतलब कि जब उनकी मृत्यु हुई थी और उनको कॉफिन पे रखा गया था, तो उसमें जो रीज़न उन्होंने लगाया था that was used as a polish had hardened, मतलब वो इतने, वो जो रीज़न था वो इतने तरीके से जो क्या हो गया था, बहुत ही सूख कर हार्डन यानी कि कड़ा हो गया था, कठोर हो गया था। और उसका रिजल्ट क्या हुआ, परिणाम ये हुआ, the result was that the mummy was cemented, मतलब वो बिल्कुल सीमेंट के जरा जैसे सख्त हो गया था अपने पीछे, अ, बॉटम साइड से, और कहाँ से, द सॉलिड गोल्ड कॉफिन, मतलब जिस कॉफिन में उनको रखा गया था वो उसमें रीज़न जो है सीमेंट के तरीके से पूरा जो है मजबूती से उस पर जो है उसने ग्रिप बना ली थी, पकड़ बना ली थी। Neither the strong force could move the mummy nor the burning sun could loosen the remains of the king. यानी कि इतने तरीके से उसको शक्ति से, अ, सोने के कॉफिन को जो था उसने तरीके से उस रीजन ने पकड़ लिया था कि ना तो कोई भी मजबूत तरीके का बल या प्रयास से वो एक इंच या थोड़ा सा भी वो मूव नहीं कर रहा था। मूव द ममी मतलब किसी भी प्रयास से वह मूव नहीं कर पा रहा था ममी। और नॉर द बर्निंग सन यानी कि सूर्य की ऊर्जा से जब उसको, अ, उसको कोशिश किया गया कि वो रीजन थोड़ा सा कमज़ोर पड़ जाएगा तो उससे भी एक फ़र्क भी नहीं पड़ा। बर्निंग सन को loosen the remain of the king मतलब उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा कि उसने उस रीजन को थोड़ा सा भी अपने स्थान से जो है थोड़ा सा, अ, उसको कम कर दिया हो या उसमें किसी प्रकार का कमी आ गई हो, तो उसका तापमान में किसी प्रकार का कोई फ़र्क नहीं आया उस रीजन में। इस वजह से उसे चिजल अवे करके मतलब उसको खरोंच खरोंच कर, राज, ये खरोंच खरोंच का जो राजा टुट थे उनके रीजन को कार्टर ने जो है चिजल करके उसको निकालने का प्रयास किया।
क्वेश्चन फोर है Tut's body was buried along with the gilded treasure यानी कि जो राजा टुट थे उनका जो बॉडी था उसको जो है दफनाया गया था। उसके दफनाने के साथ साथ क्या मर दिए गए थे उसको, जितनी भी संपत्तियां थी, जो भी बहुमूल्य चीज़ें थी, उससे उस, उनको पूरा जो है सुशोभित कर दिया गया था। वो उनके साथ उनकी जो यूज़ करने वाली जो बहुत ही मूल्यवान चीज़ें थी उनको रख दिया गया था। उन संपत्तियों, उन संपत्तियों को उनके साथ ही रख दिया गया था, दफना दिया गया था कॉफिन में। तो द एंशिएंट, इसका कारण हमें बताना है, the ancient royal of Egypt were fabulously wealthy. जैसा कि हमें मालूम है कि जितने जो इजिप्शियंस थे उनका जो रहन सहन था और जो वहाँ के जो फैरोज होते थे, जो पुराने जो हमारे प्राचीन इजिप्ट के जो राजा महाराजा थे वो बहुत ही समृद्ध और बहुत ही वेल्दी हुआ करते थे, यानी कि उनके पास बहुत ही धन थी, बहुत ही संपत्ति थी, धनवान थे वो। They believed in after life, और वह जो है पूरा विश्वास करते थे मरने के बाद भी जीवन जो प्राप्त होता है, मतलब उसके बाद भी एक दूसरा जीवन प्राप्त होता है, ऐसा उनका विश्वास था कि आफ्टर लाइफ भी होती है। आफ्टर लाइफ ही मतलब है कि डेथ के बाद लाइफ, यानी कि मृत्यु के बाद वाला जीवन। They believed in afterlife, वो इस पर पूरा विश्वास करते थे। They also believed that they could take their wealth with them, और वह ऐसा जानते थे और ऐसा उम्मीद करते थे, उनके विचार ऐसे थे कि मरने के बाद वे उनका जो दूसरा जीवन होगा या जो भी जीवन उनका आफ्टर डेथ होगा, उस वहाँ पर वह अपने उस संपत्तियों को ले जा सकेंगे। इस वजह से उनके जब मृत्यु होती थी तो उनके कॉफिन के साथ उनकी बहुमूल्य चीज़ों को, जिसको वो बहुत ज़्यादा प्रयोग करते थे, जो बहुत ही मूल्यवान होती थी, जो बहुत ही प्रीशियस होती थी, उन चीज़ों को उनके साथ ही रख दिया जाता था। So Tut's body was buried along with the gilded treasure, इसीलिए उनके साथ जो है सारी संपत्तियों को रखा गया। फाइव नंबर पे है the boy king change his name from Tutankhaten to Tutankhamun, यानी कि उस लड़के ने, राजा बालक ने अपने नाम में परिवर्तन किया और उनका पहले नाम था तुतनखातेन, तो उससे उस नाम में परिवर्तन करके तुतनखामुन क्यों किया। अब जब उन्होंने तुतनखामुन नाम किया तो बच्चों तुतनखामुन का मतलब होता है लिविंग इमेज ऑफ आमुन, यानी कि living, living image of Amun यानी कि आमुन की जीवित प्रतिमा वह मानते थे। तो तुतनखामुन नाम उन्होंने रखा। तुतनखामुन का मतलब होता है living image of Amun. He was the major god, यानी कि वो प्रमुख देवता माने जाते थे एंशिएंट इजिप्ट के, यानी कि पुराने इजिप्ट के, प्राचीन इजिप्ट के। इसीलिए उन्होंने अपना नाम तुतनखातेन से तुतनखामुन किया, क्योंकि जो आमुन के, आमुन की जीवित प्रतिमा, आमुन की जीवित प्रतिमा, और आमुन क्या है, पुराने जो उनके देव थे, प्राचीन इजिप्शियन के जो देवता थे, उनकी प्रतिमा के रूप में माने जाते थे। किंग एम, किंग एमेनोटॉप इसमें, जब किंग एमेनोटॉप का शासनकाल आया तब उन्होंने क्या किया, सारे जो आमुन थे उनकी सारी प्रतिमाओं को उसने स्मैश्ड कर दिया, नष्ट कर दिया और सारे देवालों को, देवस्थानों को बंद करा दिया।
जब उसके बाद राजा टुट आए, जब उनकी बारी आई, मतलब इनसे पहले इन्होंने ये सब काम कर दिया था अमेनोटॉप ने। अब उसके बाद जब राजा टुट आए तो राजा टुट ने अपने नाम ने तुतनखामुन इसीलिए रख दिया तुतनखामुन, क्योंकि उनको मालूम था कि भाई ये तो जीवित प्रतिमा है, इसको हम साक्ष्य मानते हैं अपने आमुन को, और ये जो है प्राचीन हमारे इजिप्शियन का क्या है, एक देवता के रूप में पूजे जाते हैं। इसीलिए उन्होंने जब इन, इनके शासनकाल में तो उन्होंने सब नष्ट कर दिया था, फिर उसी शासनकाल को पुरानी रीति रिवाज को फिर शुरू करने के लिए राजा टुट थे, उन्होंने क्या किया, उसके रिस्टोरेशन यानी पुनर्जीवन कर दिया उन्हीं रीति रिवाजों का, उन्हीं पुराने ढांचों का जो कहीं नष्ट हो चुके थे। किसके काल में? अमेनोटॉप के काल में, शासन काल में। तो उन्होंने उसको रीति रिवाज को फिर से अगेन शुरू किया। He also change his name to express his belief on Amun, और आमुन पर उनका विश्वास बिल्कुल सजीव है, इसको प्रदर्शित करने के लिए उन्होंने अपने नाम तक में परिवर्तन कर दिया और अपने नाम को तुतनखातेन से तुतनखामुन कर दिया, क्योंकि खामुन शब्द लास्ट में आने का मतलब ये है कि वह आमुन पर विश्वास करते थे। तो बच्चों ये है इसका आंसर। अब हम चर्चा करेंगे सेकंड नंबर के जो question answers हैं सेकंड पार्ट के उन पर। सेकंड नंबर के सेक्शन में देखते हैं लिस्ट, पहला क्वेश्चन है list the deeds that led Ray Johnson to describe Akhenaten as wacky. कहने का मतलब है उनकी लिस्टिंग करिए, उन कार्यों को दर्शाइए, उनकी चर्चा करिए, लिस्टिंग करिए जिसने, जिस वजह से जो लेड रे जॉनसन, मतलब जिनकी वजह से जो रे जॉनसन थे, रे जॉनसन ने क्या वर्णन किया है एकेनाटेन को एक प्रकार का वैकी। फिर से समझते हैं, list the deeds that led Ray Johnson to describe Akhenaten as wacky, यानी कि हमें उन कार्यों की लिस्टिंग करना है जिसे रे जॉनसन ने वर्णन किया है कि जो एकेनाटेन थे वो वैकी थे। वैकी यानी कि मतलब है बहुत ही ज़्यादा निराले थे, बहुत ज़्यादा डिफरेंट थे। तो अकॉर्डिंग टू रे जॉनसन, रे जॉनसन के अनुसार एकेनाटेन वॉज वैकी, वो उनके अनुसार एकेनाटेन जो थे वो क्या थे, वैकी थे। एकेनाटेन क्यों निराले थे, इसका कुछ पॉइंट्स के माध्यम से हम समझेंगे। He promoted the worship of Aten instead of Amun. अब ये जो एकेनाटेन थे इन्होंने क्या किया, उनके वर्णन किसने किया है, रे जॉनसन ने। तो उन्होंने बताया कि he promoted the worship of Aten, यानी कि वह सूर्य देवता एटेन को मानते थे इंस्टीड ऑफ आमुन, यानी उन्होंने अपनी पूजा पाठ किसके प्रति ज़्यादा रखी, एटेन के प्रति, ना कि आमुन के प्रति। तो पहला तो ये था कि उन्होंने प्रमोशन किसको दिया, किसको प्रमोट किया, एटेन की पूजा को। उसके बाद क्योंकि यहाँ पे देखो एकेनाटेन है और यहाँ पे भी एटेन आ रहा है और यहाँ पे भी एटेन आ रहा है, तो उन्होंने अपने उसको माना, इसलिए ना कि आमुन को ज़्यादा उनकी पूजा पर उन्होंने ध्यान दिया। He moved the religious capital from Thebes a new city of Akhenaten और उन्होंने क्या किया, अपनी राजधानी को, अपनी जो धार्मिक राजधानी है उसको थेब्स से न्यू सिटी एकेनातेन में परिवर्तन कर दिया। दूसरा है नेक्स्ट में है ही स्मैश्ड आमुन इमेज, उसने सारी जो आमुन की प्रतिमाएं थी उनको नष्ट कर दिया और उन्होंने सारे आमुन के बने हुए जो मंदिर थे उनको भी बंद करवा दिया, सारे देवस्थलों को बंद करा दिया। He change his name to Akhenaten और सर्वेंट ऑफ एटेन, उन्होंने अपने नाम में परिवर्तन किया एकेनातेन और सर्वेंट ऑफ एटेन, यानी कि एटेन का सेवक, क्योंकि वो उसको मानते थे, उन्हीं देवता को मानते थे, सूर्य एटेन देवता को मानते थे वो, तो इसीलिए उन्होंने अपना नाम एकेनाटेन रख दिया था, जिसका दूसरा शब्द होता है कि एटेन का सेवक, यानी कि उसका सर्वेंट। तो ये इसका था। इस कारण से रे जॉनसन ने वर्णन किया एकेनाटेन को कि वो थोड़े से निराले थे, थोड़े से वैकी थे। नेक्स्ट है सेकंड नंबर पे, what was the result of the CT scan, यानी कि जो सीटी स्कैन किया गया था उसका क्या परिणाम निकला। Howard Carter was first to discover Tut's mummy and his investigation, investigation resulted in great damage, यानी कि जो हॉवर्ड कार्टर थे जिन्होंने 1922 में सबसे पहले इसका डिस्कवरिंग करना शुरू किया था राजा टूट की ममी का, और उन्होंने उनका जो इन्वेस्टिगेशन था उसका परिणाम बहुत ही ज़्यादा जोखिमों से भरा हुआ था, नष्ट या नुकसान से भरा हुआ था। इट वॉज फाउंड दैट, ये पाया गया था कि जो ममीज़ का ऊपर का जो सीने का जो हड्डी रहती है फ्रंट की, वो ब्रेस्ट बोन और फ्रंट रिब्स वर मिसिंग, यानी कि जो उनकी सामने की जो रिब्स होती हैं वो जो है मिसिंग यानी कि गायब थी। जब उसका सीटी स्कैन हुआ तो उन्होंने ये डिस्कवर किया कि उनकी इत-, दो तीन चीज़ें उस, अ, रिब्स और उनकी जो फ्रंट बोन्स हैं, ब्रेस्ट बोन्स है, वो सारे क्या थे, मिसिंग थे, यानी कि अपने स्थान से गायब थे। थर्ड नंबर है list the advance in advances in technology that have improved forensic analysis. कहने का मतलब है हमें जो आज की जो टेक्नोलॉजी है वो इतनी एडवांस हो चुकी है, तो हमें बताना है, उनकी लिस्टिंग करना है। List the advances in technology मतलब जितना भी प्रौद्योगिकी में विकास हुआ है उसके बारे में, दैट हैव इम्प्रूव्ड, जिस वजह से, अ, क्या इम्प्रूव्ड हो चुका है, क्या सुधार हो चुका है, फॉरेंसिक एनालिसिस यानी कि जो फॉरेंसिक जांच होती है उसमें भी सुधार हो गया, उसके जो विश्लेषण है उसमें सुधार किया गया है। तो देखते हैं, today CT scan technology help us to take hundreds of X-rays image in cross section, यानी कि आज सीटी स्कैन जो टेक्नोलॉजी है, ये जो पद्धति है उससे पूरे शरीर या पूरे जो भी चीज़ उस मशीन में रखी जाती है उसकी पूरी स्कैनिंग की जाती है और हंड्रेड ऑफ एक्सरेज इमेज वो तैयार कर देता है वर्चुअली और क्रॉस सेक्शन वाइज। तो they can be put together like slices of bread to create a three dimensional virtual body. वो इसी प्रकार से वर्क करती है जैसे मानो कि उन्होंने क्या किया हो, they can, they can be put together एक साथ, जैसे कोई बहुत सारे ब्रेड रखा हो उसकी स्लाइसेस करके उसके थ्री डायमेंशनल वर्चुअल बॉडी तैयार कर दी गई हो। उसी प्रकार से वो जो है जब उस मशीन में शरीर को रखा जाता है तो वो अपनी एक्सरेज के द्वारा ही जो है उसकी dimensional, three dimensional virtual body जो है तैयार कर देती है स्क्रीन पर computerise. And this provides precise data for an accurate forensic reconstruction. और जिस वजह से एकदम एक सही जानकारी जो है स्पष्ट तरीके से फॉरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन करने के लिए, यानी कि किसी चीज़ की पूरी तरीके से जो जांच की जा रही है फॉरेंसिक वे पे, जिसकी जो जांच करी जा रही है फॉरेंसिक जो उसका रिकंस्ट्रक्शन यानी कि पुनर्निर्माण किया जा रहा है, वो सटीक उसके पूरी सामग्री से बिल्कुल सटीक जानकारी जो है वो प्रदान की जाती थी। तो वो कौन प्रदान करता था? जब ये सीटी स्कैन के द्वारा की जाती थी। जब उसमें रखा जाता था तो जो हंड्रेड्स ऑफ एक्सरेज एक साथ उसमें क्रॉस सेक्शन इमेज बना देती है और virtually three dimensional, uh, virtual image जो तैयार कर देती है। तो इससे एक क्या प्रोवाइड होता था? दिस प्रोवाइड प्रीसाइज डाटा, मतलब कि बहुत ही बहुमूल्य जो बिल्कुल कहना चाहिए स्पष्ट जानकारी वो प्रदान कर देती थी, जो फॉरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल थी। तो मतलब कि यह एक स्पष्ट फॉरेंसिक पुनर्निर्माण के लिए एकदम एक बेस, मतलब कि एक सटीक आधार सामग्री जो है प्रदान कर देती थी। अब आगे देखते हैं बच्चों, लास्ट है explain the statement King Tut is one of the first mummies to be scan in death as his life. कहने का मतलब है इस कथन को हमें समझाना है कि राजा टुट जो थे उनकी ममी जो थी सबसे पहली ममी थी जिसकी स्कैनिंग की गई, जिसका परीक्षण किया गया। और in death as his life यानी कि मृत्यु में भी, मृत्यु के बाद भी वो ऐसे थे एज हिज लाइफ, यानी कि जैसे वो अपने जीवन काल में रहे वैसे मृत्यु काल में भी वैसे ही प्रतीत हुए। तो इस कथन को कैसे हम समझेंगे, इसको समझने के लिए हम इसका आंसर देखते हैं। The, this statement refers that there are hundreds of mummies in Egypt. इस स्टे-, स्टेटमेंट का मतलब है कि राजा टुट की ही बस ममी नहीं रखी गई थी, इजिप्ट में बहुत सारी ममीज, बहुत सारे जो फैरोज थे जो पुराने पुराने, उन सब की ममीज रखी गई थी। तो इसमें क्या हुआ था, there are hundreds of mummies in Egypt, Egypt में बहुत सारी ममीज थी, हंड्रेड्स ऑफ ममीज थी, but Tut's mummy is the first to be scan, लेकिन उसमें से सबसे पहले जो, जो इसकी स्कैनिंग की गई थी वो राजा टुट की ममी थी। He remains the first even in death as he was first among his countrymen, यानी कि जिस प्रकार से वह अपने जीवन काल में जब वो जीवित थे तो जिस प्रकार से वो एक पावरफुल फैमिली से बिलोंग करते थे और उनका बहुत ही रॉयल उनकी फैमिली थी, बहुत ही उनकी वेल्दी और रॉयल फैमिली को बिलोंग करते थे और उन्होंने बहुत ही शान से जिस प्रकार से जीवन काल में अपने जिया था तो ही रिमेन्स द फ़र्स्ट वहाँ पर भी वो फ़र्स्ट थे इवन इन द डेथ और जब उनकी उनकी मृत्यु हुई तो he was the first among his countryman when he lived यानी कि जब वो जीवन काल में थे तब भी एक प्रथम कंट्रीमैन माने जाते थे और जब उनकी मृत्यु हुई तो he was a ruler and emperor और मृत्यु के बाद भी आज उनकी जब स्कैनिंग हो रही है तो उनके वहाँ पर भी उनका जो है पहला ही वो है पहला ही उनका क्रम था जिसकी सबसे पहले स्कैनिंग की गई थी। तो इसीलिए यहाँ पे in death as his life मतलब कि जैसे डेथ में वैसे ही लाइफ में मतलब जिस प्रकार से लाइफ रही वैसे ही उनके डेथ के बाद भी उनको वही रुतबा रहा, वही उनको प्रेफरेंस मिला। यानी कि पहले जीवन काल में भी वो सबसे प्रथम थे और मृत्यु के बाद भी जो उनका उनकी स्कैनिंग हुई तो वहाँ पर भी उनका नंबर जो था सबसे प्रथम रहा। तो he remains the first even in death as he was the first among his countryman यानी कि जिस प्रकार से वो प्रथम कंट्रीमैन थे जब वह जीवित थे और जब वह एक शासक शासक रहे और एक बहुत ही बड़े एक एम्परर रहे। तो उस समय पर भी एक एम्परर रहे मतलब अपने जीवन काल में जिस प्रकार से वो महान रहे तो इसी प्रकार से मृत्यु के बाद भी उनको ही प्रथम दर्जा दिया गया। तो इसीलिए बोला गया है कि one of the first mummies to be scan in death as his life. तो बच्चों, ये थे इसके सारे question answers. मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको सारे question answers बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। यदि इसमें कोई दिक्कत जा रही है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं इसी प्रकार से आपके लिए सारे आपके स्टडी कंटेंट लाती रहूँगी समय समय पर, तो आप इसको नोट करते रहें ताकि आपको एग्ज़ाम से रिलेटेड और भी अन्य जानकारियों की प्राप्ति होती रहे समय समय पर। तो इस वीडियो में इतना ही और नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से हाजिर होंगे आपके साथ कुछ न्यू कंटेंट को लेकर। तब तक के लिए थैंक यू.